यार इंडियन सुपर हीरो ने ऐसे पानी में हाथ डाला और मछली बाहर निकाल दी। मैं बात कर रहा हूं क्रिश की, है ना, ऋतिक भाई की हमारे। और ये इंडिया में ही हो सकता है, इंडियन सुपरस्टार और सुपर हीरो ही ऐसा कर सकते हैं कि physics के प्रिंसिपल को खत्म ही कर डालें, बट ऐसा होता नहीं है। physics ऐसा क्या कहती है कि अगर आप डेंसर मीडियम के ऑब्जेक्ट को रेयरर मीडियम से देखोगे तो क्या होने वाला है। चलिए पढ़ते हैं, बढ़ते हैं और देखते हैं real depth, apparent depth और refractive index के रिलेशन को, और Ray optics में बढ़ते हैं आगे। तो यार देखो क्या है हमारे पास, real depth और apparent depth होती क्या है। पहले तो रियल का मतलब समझो, अपनी अंग्रेजी थोड़ी सी कमजोर है मगर हाँ मतलब थोड़ा सा पता है। रियल मतलब जो एक्चुअली में है और एपेरेंट मतलब जैसा आपको दिख रहा है। आपके स्कूल के टीचर ने आपको कहा होगा एक पेंसिल को एक बीकर के अंदर डालो पानी के, तो आपको पेंसिल टिल्टेड दिखेगी। ओ जादू, जादू वादू नहीं है, जादू तो कहीं और मूवीज में था, यहां पर physics है और उस physics को अपन देखने की कोशिश करेंगे। अगर आपने एक ऑब्जेक्ट को मान लेते हैं कि ये मेरी ऑब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट मेरी रखी हुई है यहां पर। अब जब ये ऑब्जेक्ट यहां पर रखी हुई थी तो इससे एक रे तो बिल्कुल स्ट्रेट जाएगी, ये बिल्कुल स्ट्रेट गई। मैं डेंसर मीडियम में रख रहा हूं ऑब्जेक्ट को, मैं केस वन पढ़ रहा हूं। एक और केस होता है जिसमें ऑब्जेक्ट होती है हमारी रेयरर मीडियम में, हमारे सिलेबस का वो पार्ट नहीं है इसीलिए हम उस तरफ इंटरेस्ट शो नहीं कर रहे हैं। मगर अगर यहां पर देखें तो एक रे और है जो कि किसी एंगल पर बाहर जा रही है। हमने यहां पर एक जूम्ड व्यू बना रखा है क्योंकि मेरी आंखें इतनी बड़ी होनी चाहिए कि ये दोनों रेज मेरी आईज में आनी चाहिए। यहां पर आईज एक ही जगह पर बना रखी है, क्यों बना रखी है वो भी बताऊंगा, क्योंकि ये रे बहुत ज्यादा पास है। अब उतना पिद्दू सा डायग्राम अगर मैं तुम्हारे सामने बना देता तो तुम बोलते वैसे ही समझ में नहीं आ रहा था, और अब आप और हमारे ऊपर एक और काम एहसान कर दो कि हमें और समझ में ना आए। तो इसीलिए हम यहां पर एक जूम्ड व्यू के साथ चीजों को लेकर चल रहे हैं। पहले तो रे स्ट्रेट निकल गई, दूसरी रे किसी एंगल पर गई, जब वो डेंसर से रेयरर में जाएगी तो अवे from नॉर्मल बैंड हो जाएगी। अब जरा गौर से देखो, जब ये रे यहां पर स्ट्रेट देखेंगे हम और ये रे यहां देखेंगे तो ये ऐसा लगेगा इस पॉइंट से आ रही है ये रे। क्यों? क्योंकि मेरी आंखें ना यार, अब रे अगर कहीं से भी आ रही हो, मेरी आंखें तो सीधा ही देखेंगी ना, ऐसा थोड़ी ना कि रे कहीं और से आ रही थी तो मैं ऐसे, मेरी आंखें अपने आप घूम के ऐसे देखेंगी, ऐसा कुछ नहीं देखने वाली, सीधा देखेंगी। तो ये रे उसको जब सीधी आती हुई दिखेगी यहां से और ये रे सीधी यहां पर, जब ये यहां इंटरसेक्ट करेंगे तो ये जो ऑब्जेक्ट है इसकी इमेज बनेगी यहां पर। और इसीलिए मैं तुमसे कह रहा था कि जो ऋतिक भाई ने किया था ना, उनको दिख रही होगी फिश कहीं और, उन्होंने हाथ चलाया कहीं और। अब या तो बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिस कर चुके होंगे और refractive index की कैलकुलेशन कर ली होगी, रियल और एपरेंट भी कैलकुलेट कर लिया होगा, और इसीलिए उन्होंने उतना हाथ डाला कि रियल तक वो पहुंच जाए एपरेंट को देखकर, जो कि थोड़ा सा मुश्किल काम है, बट हो गया होगा उनसे।
तो ये हमारे पास है apparent depth, ये वाला सेक्शन हमारे पास है apparent depth क्योंकि यहां पर हमको दिख रहा है, और ये वाला जो पूरा लेंथ है ये सेक्शन है हमारे पास real depth, और हमें रिलेशन निकाल कर लेकर आना है real depth, apparent depth और refractive index के बीच में। चलिए उस रिलेशन को भी ड्राइव कर लेते हैं। तो डेरिवेशन करने के लिए बाबाज स्पेशल बूटी की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो चलिए पहले बूटी देखते हैं और आपका स्वागत किया जाता है बाबा जी के बूटी सेक्शन में। नाउ बूटी, सबसे पहली चीज तो पापा ऑफ रिफ्रैक्शन, और papa of refraction we all know is Snell's law. तो स्नेल्स लॉ से शुरुआत किया जाएगा डेरिवेशन को, और उसके बाद जब स्नेल्स लॉ लिखोगे तो यार सपोज करो तुमने स्नेल्स लॉ लिख दिया कि भाई sine i by sine r, अभी अपन देखते हैं उस पर बात करेंगे, चर्चा कर रहे हैं अपन, है ना। अगर अपन यहां देखें स्नेल्स लॉ, अगली स्टेप क्या करूं, तो यार एक दिख रहा है साइन आई, एक दिख रहा है साइन आर, बस अब साइन आई और साइन आर के लिए दो ट्राइंगल ढूंढ डालो, तुम्हारा काम हो जाएगा। Two triangle, one with object and another with image, और उससे आपका साइन आई और साइन are निकल कर आ जाएगा और आपका डेरिवेशन हो जाएगा ओवर। तो चलिए शुरू कर जाते हैं इस डेरिवेशन को। तो देखो from स्नेल्स लॉ, अब आप कहां से कहां जा रहे हो, कैच यहां पर है, मतलब ये जो है ये सेक्शन भूलने की गलती बिल्कुल मत करना कि ये तुम भूल जाओ कि ये डेंसर से रेयरर जा रहे हो, तुम्हारी ऑब्जेक्ट डेंसर में है, तुम रेयरर से देख रहे हो, तो डी म्यू आर, क्यों? क्योंकि डेंसर से रेयरर जा रहे हो। एंगल ऑफ इंसिडेंस तो हो गया तुम्हारे पास आई, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन की अगर बात करें अपन तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हो गया तुम्हारे पास आर, तो ये हो जाएगा d mu r is equal to sine i upon sine r. अब प्रॉब्लम क्या थी, हमने आज तक ग्लास का निकाला है एयर के रिस्पेक्ट में, वाटर का निकाला है एयर के रिस्पेक्ट में, मगर हमने कभी भी डेंसर के रिस्पेक्ट में रेयरर का नहीं निकाला, या हम प्रिफर नहीं करते हैं इसको याद रखना। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, डेंसर को पीछे लाएंगे और रेयरर को आगे लेकर जाएंगे। जब आप डेंसर को पीछे मतलब कि इन दोनों को आपस में इंटरचेंज करोगे तो उस केस में क्या है, प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी लग जाएगा। डी म्यू आर को आप लिख सकते हो one upon r mu d. अगर आप डी म्यू आर को one upon r mu d लिख सकते हो तो आपने इस चीज को उठाया और यहां पर जाकर रख दिया, तो ये हो जाएगा डी म्यू आर की जगह पे one upon r mu d. अब आप इसको म्यू लिख दो या आर म्यू डी लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि अपन रेयरर के रिस्पेक्ट में डेंसर का निकाल रहे हैं और ये हमारे दिमाग में पहले से ही सेट है कि हम डेंसर के का निकाल रहे हैं रेयरर के रिस्पेक्ट में। अब ये बन गई आपकी इक्वेशन नंबर वन। अब आपको क्या चाहिए था, साइन आई और साइन आर. ऑब्वियसली ये आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस है। अगर ये आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस है यहां पर, तो आप गौर से देखो ये वाली रे जो थी ये आपका एंगल था एंगल ऑफ इंसिडेंस।
अगर ये एंगल ऑफ इंसिडेंस था तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल के अकॉर्डिंग ये वाला एंगल भी आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस बन जाएगा। और अगर ये एंगल ऑफ इंसिडेंस बन गया तो ये एक ट्राइंगल आपके सामने चमक रहा है। इस ट्राइंगल में ए ओ बी, आप चाहें तो आसानी के साथ साइन आई यहां से निकाल सकते हैं और साइन आई आपके पास आ जाएगा A B upon O B. देखो एंगल के सामने वाली साइड हो गई परपेंडिकुलर और ये हो गया हाइपोटेन्यूज, तो अपने पास साइन आई आ जाएगा A B upon O B. Sine I आ गया, कहानी खत्म। बूटी का पहला पार्ट था स्नेल्स लॉ, दूसरा था दो ट्राइंगल ढूंढना। एक ट्राइंगल ढूंढ चुके हो, एक ट्राइंगल तुम्हें आर के साथ देखना है। गौर से देखो ये वाला एंगल, अगर ये रे तुम पीछे एक्स्ट्रापोलेट करोगे तो ये एंगल are है, तो तुम्हारा ये वाला एंगल भी आर हो रहा है। और अगर ये आर है तो साइन are कैसे निकलेगा? देखो ना यार, ये वाली रे सीधी सीधी जा रही थी कि नहीं, तो अगर ये एंगल are है तो ये एंगल भी करस्पॉन्डिंग एंगल के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। तो ये ट्राइंगल अपने पास मिल गया। अब इस ट्राइंगल में आर के सामने वाली साइड हो गई फिर से परपेंडिकुलर यानी ए बी, और हाइपोटेन्यूज हो गया आई बी। मैंने तुमसे जब कहा था उस समय मैंने कहा था कि ये रेज बहुत पास में है, मतलब ये वाली रे जो आप यहां बना रहे हो वो एक्चुअली में यहां पर है, बहुत पास है, बट ठीक है। अब अगर अपन साइन आई और साइन are निकाल चुके हैं, इन दोनों की वैल्यूज को उठाओ और इक्वेशन वन में रख दो, वन अपॉन म्यू। मैंने तुमसे कहा था आर म्यू डी लिखो या म्यू लिखो, हम ये मानते हैं कि डेंसर का निकाल रहे हैं रेयरर के रिस्पेक्ट में। अब आप यहां पर अगर देखें तो one upon mu is equal to sine I की value A B upon O B, ये वैल्यू आ गई यहां पर, और यहां पर साइन are की value A B upon I B, ये भी यहां पर आ गई। ए बी से ए बी क्या हो रहा है, ये कैंसिल हो गया, आई बी चला गया ऊपर, ओ बी है नीचे, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो म्यू चला जाएगा आपका इधर, तो म्यू की वैल्यू आ गई O B upon I B. देखो इंटरचेंज हो गया, O B upon I B. अब क्वेश्चन ये उठता है कि ओ बी मेरे पास कुछ है नहीं, आई बी मेरे पास कुछ है नहीं, अब मैं कैसे कैलकुलेट करूं? तो मैं इन्हें ये कहा था कि एक्चुअली में ये जो बी वाला पॉइंट है ये बहुत ज्यादा पास है। अगर ये बहुत ज्यादा पास है तो जो बी वाला पॉइंट है वो ए के अगर बहुत ही ज्यादा पास है तो हम ये वाली डिस्टेंस को जो हाइपोटेन्यूज हम मान रहे थे लगभग लगभग ओ ए के बराबर हो जाएगा, क्योंकि बी ए के बहुत पास है। ये वाला पॉइंट है ए और बी भाई पहुंच गया ए के पास, बहुत पास है, बहुत पास है, बहुत ही ज्यादा पास है। अगर ये पास है तो ये जो ओ बी था उसको मैं लगभग लगभग लिख सकता हूं ओ ए, और ओ ए को अगर आप देखो तो वो है आपकी real depth एच, और अगर आप यहां पर देखो तो आई बी, क्योंकि बी बहुत पास में है तो आई बी भी आई ए के बराबर हो जाएगा, और अगर ये आई ए के बराबर हो गया तो उस केस में ये बन जाएगा apparent depth. ये वाली डेप्थ देखो, ये और अगर ये apparent depth हुआ और मैंने इसकी वैल्यू को दोनों को उठाकर यहां रख दिया तो म्यू का फॉर्मूला आ जाएगा h upon h dash, which is actually real depth upon apparent depth. So refractive index of denser medium with respect to rarer medium is equal to real depth upon apparent depth. आपका डेरिवेशन हो गया खत्म। बूटी जो दी थी वही काम कर गई। और पहला था स्नेल्स लॉ से शुरू करो और दो ट्राइंगल ढूंढ लो, एक साइन आई के लिए एक साइन are के लिए। इस वीडियो में आपके लिए बहुत कुछ है, इसीलिए ध्यान से अब समझने की आगे जरूरत है। ये चीज जो मैंने कैलकुलेट की है इसे अपन कहेंगे refractive index, real depth, apparent depth के बीच का रिलेशन। अब हमसे कहा जाता है कि आप ये बताओ कि ये इमेज कितना ऊपर चली गई, ऑब्जेक्ट जो थी यहां पर थी, इमेज कितना ऊपर चली गई। तो आप एक बात यहां पर क्लियरली देख सकते हो, क्या देख रहे हो यार, इमेज कितना ऊपर गई है, ऑब्जेक्ट कितना ऊपर दिख रहा है हमको, इतना दिख रहा है ओ आई। अब ये पूरी लेंथ क्या है, एच, और ये बची हुई लेंथ कितनी थी, एच डैश। तो आपकी कितनी इमेज ऊपर गई है, तो आपकी ऑब्जेक्ट जो है वो कितना ऊपर दिख रही है, या आप ऐसा कहो कि इमेज कहां दिख रही है और इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, उसे हम कहते हैं शिफ्ट। और ये शिफ्ट हो जाएगा एच पूरी depth minus apparent depth, H minus H dash. अब हम कैलकुलेट करने जा रहे हैं शिफ्ट को, यानी कि एच माइनस एच डैश, और एच डैश की वैल्यू हम यहां से उठाकर रख देंगे। चलो उसको भी अपन देख लेते हैं। तो शिफ्ट के लिए हमने कहा एच माइनस एच डैश, यानी कि real depth minus apparent depth. H तो हमारे पास वही रहेगा, मगर apparent depth अंदर घुस के थोड़ी ना निकालोगे यार। तो अगर क्या करें अपन इसके लिए, अपन ने इसके लिए कहा एच डैश की वैल्यू क्या होनी चाहिए, तो एच डैश की वैल्यू हो गई H upon mu, H dash की वैल्यू को यहां रख दिया, तो ये आ जाएगा एच माइनस एच डैश, यहां पर अपन ने ये वैल्यू रख दी, ठीक है। सो ये आ जाएगा h common one minus one upon mu, ये आपके पास हो गया शिफ्ट का बेहतरीन सा फॉर्मूला। सो फाइनली हमने क्या निकाल दिया, हमने रिलेशन निकाल दिया कि अगर मुझसे कहा जाए कि रियल और apparent depth के बीच में क्या रिलेशन आने वाला है, तो वो रिलेशन भी मैंने कैलकुलेट कर दिया। एंड सेकेंड थिंग मुझसे कहा गया कि आप एक काम करिए, कैलकुलेट करके दिखाइए शिफ्ट, तो मैंने शिफ्ट भी निकाल कर दिखा दिया। हम सिर्फ एक ही केस पर बात करेंगे यहां पर। क्यों कर रहे हैं एक ही केस पर बात? क्योंकि हमारे सिलेबस में जब ऑब्जेक्ट डेंसर मीडियम में है तभी की कहानी है, इसीलिए हम इस कहानी को आगे पढ़ रहे हैं और एक ही कहानी पढ़ेंगे, दूसरी कहानी पढ़ेंगे ही नहीं। इसके बाद अब एक लेवल ऊपर चलते हैं। आपके पास बहुत सारे मीडियम है और ये बहुत सारे मीडियम में आपके पास पहले वाले का refractive index म्यू वन है, दूसरे वाले का म्यू टू है और तीसरे वाले का म्यू थ्री है। इसकी थिकनेस आपको दे दी गई है, let us से ये एच वन है, ये आपसे कहा गया एच टू है और ये आपसे कहा गया कि एच थ्री है।
अब आपके पास एक ऑब्जेक्ट यहाँ पर रखी हुई है बिल्कुल बॉटम में, ये ऑब्जेक्ट है आपकी। आपसे कहा गया ये कहाँ दिखेगी, एच डैश बताओ कहाँ पर होगी, क्योंकि यहाँ पर अब मल्टीपल मीडियम है, अलग-अलग उनकी विड्थ है, अलग-अलग आप कह सकते हो कि अलग-अलग हाइट पर रखे हुए हैं। अब ये तीन मीडियम है आपके पास और यहां पर आपकी फाइनली एक ऑब्जेक्ट रखी हुई थी, ये ऑब्जेक्ट कहां पर दिखेगी, मतलब real depth कितनी हो गई, H one plus H two plus H three, ये आपकी real depth है। और आपसे कहा गया कहां दिख रही है, मान लेते हैं कि यहां कहीं दिख रही है, तो वो हो जाएगी इसकी apparent depth. Apparent depth आपको निकाल कर लानी है, उसका भी एक बिल्कुल सिंपल सा फंडा दे देता हूं तुमको, और उस फंडे को अगर तुम फॉलो कर लोगे काम हो जाएगा। तो यार इस केस में अपन लोग अब क्या करने वाले हैं, इस केस में देखो कुछ नहीं करना है अपन को। इसमें समझना यह है, मैं साउथ इंडियन हीरो नहीं हूं, है ना, no offence to all the South Indians, but मैं ऐसे करूंगा और सारे के सारे दुश्मन जो है वो एक उधर फेंकेगा एक उधर फेंकेगा, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। अगर ज्यादा लोग आएंगे तो तुम्हारा बाबा भी बहुत जम के पिटने वाला है, ठीक है। सो यहां पर अपन क्या करेंगे, अपन लोग ये कहेंगे एक एक करके आओ, सबका इन्ना रासकला करने का है मेरे को, मैं एक एक को फोड़ूंगा मगर एक एक करके आओ मेरे सामने।
चल झूठा।
मतलब कि तीन मीडियम थे, मुझसे कहा गया real depth कितनी होगी, H one plus H two plus H three, मगर apparent depth अगर निकालनी है तो एक एक करके एक एक मीडियम को लो। अगर सिर्फ एच वन होता और ये म्यू वन होता, ये पहला मीडियम होता, तो apparent depth कितनी होती, हमने अभी निकाला था mu is equal to real upon apparent. तो पहले वाले मीडियम के लिए ये हो जाएगा real depth H one और एपरेंट अपने पास डेप्थ निकालनी थी तो उसको इधर ट्रांसफर कर दिया अपॉन म्यू। अगर तुम्हें याद नहीं आ रहा तो ये देखो अभी फॉर्मूला लिखा था अपन ने mu is equal to H upon H dash, तो एच डैश की वैल्यू हो जाएगी एच अपॉन म्यू। तो पहले वाले के लिए apparent depth आएगी या एपरेंट हाइट आने वाली है उसकी H one upon mu one. दूसरे वाले के लिए उसकी विड्थ कितनी थी एच टू और refractive index है म्यू टू, तो ये आ जाएगा H two upon mu two. तीसरे वाले के लिए ये आ जाएगा H three upon mu three. जैसे ही आ गए तो अब तीनों है ना, तो बस एक एक करके तीनों को पहले तो घूंसे चिपकाए थे अपन ने, अब बुला लिया एक साथ, पिट तो चुके ही हो तुम उनको। तो तुम्हारी जो apparent depth आने वाली है इन तीनों apparent depth का सम आएगी। अगर यहां पर एन मीडियम होते तो उन सब की इंडिविजुअली निकाल कर भी अपन ऐड कर देते, तो रियल अपने पास आ चुका था H one plus H two plus H three और एपरेंट आ गया H one dash plus H two dash plus H three dash. मैंने इन तीनों की वैल्यूज को यहां पे सम करके लिख दिया। फाइनली जो इक्विवेलेंट refractive index आएगा, अब ये इक्विवेलेंट क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि तीनों थे ना। अब हम ये कहना चाह रहे हैं कि इन तीनों को हटा दो और एक अकेला मीडियम लगा दो जिसकी विड्थ होनी चाहिए H one plus H two plus H three, और वो वही काम करे जो ये तीनों मिलके कर रहे हैं। तो आपके पास एक तो यहीं पे क्वेश्चन खत्म हो गया कि apparent depth क्या आने वाली है या एपरेंट हाइट क्या आने वाली है, और इक्विवेलेंट म्यू निकालने को कहे तो देखो एच कितना था अपने पास, H one plus H two plus H three real depth, एपरेंट कितना आया? एच डैश, यानी ये पूरी चीज, ये पूरी चीज यहाँ पर तुमने लिख दी, इससे तुम्हारा इक्विवेलेंट म्यू निकल कर आ जाएगा। मैं साउथ इंडियन हीरो नहीं हूँ, एक एक करके एक एक को मारूँगा। एक को पहले एपरेंट निकाला, दूसरे का एपरेंट निकाला, तीसरे का एपरेंट निकाला, तीनों को ऐड कर दिया तो फाइनल एपरेंट वाली पोजीशन निकल कर आ गई। तो ये तो थे हमारे पास real depth apparent depth के रिलेशन, मगर बिना न्यूमेरिकल के चीजों में आगे बढ़ने में मजा कहाँ आता है। तो चलिए कर लेते हैं कुछ न्यूमेरिकल्स। तो इस न्यूमेरिकल में मुझसे कहा गया कि a coin is placed at the depth of 15 centimetre in a beaker containing water. ये एक बीकर है जिसके अंदर वाटर है, इसके अंदर 15 सेंटीमीटर हाइट तक लिक्विड है और बॉटम में रखा हुआ है एक कॉइन। इसका refractive index दे दिया गया वाटर का और मुझसे कहा गया कि कॉइन अब नया कहां दिखेगा, मतलब एपरेंट पोजीशन मुझसे मांग ली। तो यार सबसे पहले गिवन लिख लो, गिवन पता हो गया तो आधा काम हो गया। उसके बाद h is equal to mu is equal to real depth upon apparent depth, mu is equal to h by h dash. Mu हो गया फोर बाय थ्री, एच हो गया फिफ्टीन, एच डैश मुझे निकालना था, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया, h dash is equal to आ गया forty five upon four, eleven point two five centimetre. याद ये रखना, अगर ये सेंटीमीटर में है तो तुम्हारा फाइनल आंसर भी सेंटीमीटर में ही आना चाहिए। ये था क्वेश्चन नंबर वन और मुझे नहीं लगता कि किसी भी ए, सामने जो देख रहे हो तुम लोग भाई लोगों तुम्हें कोई दिक्कत आई होगी। क्यों? क्योंकि इसको इतना आसान बना लिया ना अपन ने। अब अपन बनाते हैं एक और क्वेश्चन को बहुत आसान, चलो उसमें भी बढ़ते हैं। नाउ अब इस क्वेश्चन को अगर अपन देखें तो इसमें कहा था a postage stamp placed under a glass appears raised by 8 millimetre, आठ सेंटी, आठ मिलीमीटर ऊपर दिख रहा है, मिलीमीटर है चलने दो कोई दिक्कत नहीं है, 8 मिलीमीटर ऊपर दिख रहा है मतलब शिफ्ट है तुम्हारा। और शिफ्ट क्या होता था? Real depth minus apparent depth के बीच का जो गैप होता था उसे बोलते थे शिफ्ट। शिफ्ट दे दिया तुम्हें 8 मिलीमीटर। अब आपसे कहा गया refractive index है 1.5, कैलकुलेट द एक्चुअल थिकनेस। तो यार देखो ये जो थी अपने पास ये ग्रीन कलर की है ग्लास स्लैब, और इसमें जो एक्चुअल डेप्थ होगी, जो इसकी थिकनेस है वही एक्चुअल डेप्थ है तुम्हारे पास, उसको तुमने कहा एच। कितना रेज दिख रहा है? 8। refractive index कितना है? 1.5। निकालना क्या था? एच। तो mu is equal to h, मगर एच डैश तो मुझे पता ही नहीं है। अगर मुझे एच डैश नहीं पता तो मैं यहां पर क्या करूंगा, एच डैश को इधर लाऊंगा और 8 को इधर ले जाऊंगा, तो एच डैश की वैल्यू आ जाएगी एच माइनस एट, मिलीमीटर में है ध्यान रखना, तो एच माइनस एट। तो जैसे ही यहां आया तो मैंने एच डैश की वैल्यू रख दी h minus eight, cross multiply किया, म्यू की वैल्यू थी 1.5, 1.5 into h minus 1.5 into eight बन गया 12 इज इक्वल टू एच। आपने इसको करा ट्रांसफॉर्म, यानी कि आप इसको इधर लाए तो ये हो गया 1.5 माइनस एच, यानी कि आपका बचा पॉइंट फाइव एच, ट्वेल्व उधर जाके प्लस पॉइंट फाइव यानी कि वन बाई टू, टू चला गया इधर, आंसर आ गया 24 millimetre and this 24 millimetre is the actual thickness of the plane glass slab. तो यहां पर इस वीडियो में मुझे बताना तुम लोग, मैंने इसको थोड़ा लेंथ वाइज ज़्यादा बनाया है, इसीलिए इसको ज़्यादा किया है ताकि तुम लोगों की जो डिमांड थी कि बाबा जी हमको थोड़ा लेंदी वीडियो चाहिए, तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी बातों को मुझे बताना कि बाबा जी लेंदी चाहिए या शॉर्ट जो हमारे चल रहे थे उसने ही टाइम इंटरवल के अपने वीडियोस चाहिए, मेंशन करना भूलना मत। ये था हमारे पास रियल apparent depth का एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट। होपफुली तुमने एंजॉय किया होगा, मैंने तो बहुत एंजॉय किया। इसी तरह से सपोर्ट बनाकर रखो और सब जगह पर इसको शेयर करो, अपने सारे दोस्तों को बुलाओ जो इधर उधर भटक रहे हैं ना, जो फोकस्ड नहीं है, जो किसी दूसरे के चक्कर में फंस रहे हैं और अपने कॉन्सेप्ट्स का कचरा कर रहे हैं, उनको बुलाओ और उनसे कहो एक बार पढ़ के तो देख यार भाई, तुझे समझ में आएगा कॉन्सेप्ट होता क्या है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्रिटिकल एंगल के साथ, और ये क्रिटिकल एंगल बहुत क्रिटिकल है, नेक्स्ट वीडियो में इस पर बात करेंगे। तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय हो।